Hello everyone, welcome to Quantsapp. मेरा नाम प्रसन्न है एंड आज हम लोग देखने वाले हैं लाइक swing trading के लिए PCR के डेटा पॉइंट्स के साथ हम लोग कैसे ट्रेड्स बना सकते हैं। ओके, सो PCR बहुत सारे जन को I know that पता होगा, OI PCR, volume PCR, लेकिन आज इस वीडियो में हम लोग three, three types of PCR के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। One is OI, second one is volume and third one is modified PCR. Okay, so अगर मैं OI को देख रहा हूँ तो मेरा व्यू बाजार को लेके क्या होना चाहिए, मॉडिफाइड को देख रहा हूँ तो मेरा व्यू बाजार को लेके क्या होना चाहिए, अगर मैं वॉल्यूम PCR को भी देख रहा हूँ तो मेरा बाजार को लेके व्यू क्या होना चाहिए वो हम लोग देखेंगे। एंड साथ में हम लोग ये भी देखेंगे अगर मुझे कोई एक आधा स्टॉक में मोमेंटम भी मिल रहा है तो स्ट्रेटेजीज जनरली मेरी क्या होनी चाहिए वहां पे। Okay, so let's start with the concept. और, uh, सिंपली ना फर्स्टली मैं कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताऊंगा आपको PCR के, देन हम लोग यहाँ पे आएंगे properly. Okay, so let it be refresh once, ठीक है। और अगर किसी को PCR के बारे में और इन डिटेल जानना है, एक स्पेसिफिक सिर्फ PCR के ऊपर वीडियो चाहिए, like only OI PCR, only modified PCR, तो वीडियोस बना के रखे हुए, link in the description, video library का जो लिंक है एक बार देख लो and you will get to know. Okay, so देखो फर्स्टली अगर मैं यहाँ पे आऊँ तो PCR हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, राइट। तो one is OI PCR, okay, second one is volume PCR and third हम लोग देखने वाले हैं मॉडिफाइड OI PCR, मतलब मैं मॉड PCR यहाँ पे लिखता हूँ। ओके, एंड इसमें हम लोग देखेंगे, अ, PCR कैसे मूव कर रहा है और साथ में प्राइस उसकी कैसे मूव कर रही है। ओके, यहाँ पे भी PCR एंड प्राइस, फिर आएंगे PCR, फिर आएंगे प्राइस। ओके, सो देखो कभी भी अगर मैं OI PCR के बारे में देखूँ ना तो OI PCR जो है ना ये पॉजिटिवली कोरिलेट करता है उसके फ्यूचर प्राइस के साथ, मतलब ओवरऑल पॉजिटिव रहता है प्राइस के साथ। मीन्स what कि जब भी OI PCR बढ़ना शुरू होता है तो मेरी प्राइस जो है वो बढ़ना शुरू होती है। ओके, और जब भी OI PCR गिरना शुरू होता है मेरी प्राइस जो है वो गिरना शुरू होती है। वाई? बिकॉज इसका जो रिलेशन होता है पॉजिटिव कोरिलेशन होता है प्राइस के साथ। सो सिंपल देखो, अगर पुट का Open Interest ज्यादा बढ़ रहा है as compare then the call, तो जनरली हम लोग क्या करते हैं, पुट डिवाइड बाय कॉल करते हैं। तो पुट राइटर्स ज्यादा हो रहे हैं, सो जब भी पुट राइटर्स अगर ज्यादा हो रहे that means pressure जो है वो ऊपर की तरफ बिल्ड करने वाले ज्यादा हो रहे, राइट। सो जब भी OI PCR बढ़ेगा तो मेरा प्राइस बढ़ेगा और जब भी OI PCR गिरेगा तभी मेरा यहाँ पे प्राइस गिरेगा। ओके, सो ये जो है वो पॉजिटिव कोरिलेट करता है फ्यूचर प्राइस के साथ। Now let's understand the volume PCR. Volume PCR जो है ना वो प्राइस के साथ इनवर्स कोरिलेट, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनेट होता है। इनवर्स मींस व्हाट, उल्टा, राइट। कि अगर मेरा वॉल्यूम PCR बढ़ेगा तो मेरे प्राइस जो है वो गिरना शुरू होती है, और जब भी मेरा वॉल्यूम PCR गिरेगा मेरा प्राइस जो है वो बढ़ना शुरू होता है।
Okay, inverse होता है। तो सिंपल देखो why it is inverse, volume है, open interest and volume, these are the two different concept. So अगर मैं वॉल्यूम को देखूं यहाँ पे तो वॉल्यूम हमें ये बताता है कि कौन से स्ट्राइक्स पे या फिर कौन से लेवल पे जो है वो ज्यादा करके फियर है, या फिर जनरली मैं वॉल्यूम को यहाँ पे फियर एज ए कैलकुलेट करूंगा। वाई? लेट्स अज्यूम कि बाजार ऊपर जा रहा है, बाजार मोमेंटम ले रहा है, तो जिन्होंने कॉल बेचा है वो ज्यादा अपना पोजीशन हेज करना शुरू करेंगे। तो जब भी वो हेज करते दैट मीन्स व्हाट, वो बाइंग ज्यादा करेंगे, तो बाइंग के वजह से मेरा वॉल्यूम बढ़ेगा। सो जब भी कॉल का वॉल्यूम बढ़ता है तो जनरली बाजार जो है वो गिरना शुरू होता, सॉरी, अगर कॉल का वॉल्यूम बढ़ता है तो हम लोग ये सकते हैं कि वॉल्यूम PCR जो है बढ़ना शुरू होगा, और अगर वॉल्यूम PCR गिरना शुरू होगा तो मेरा प्राइस जो है वो बढ़ना शुरू होगा। तो ये कंसेप्ट है इसमें, तो ये you can note it down. Inverse है कि जब भी मेरा वॉल्यूम PCR बढ़ेगा मेरा प्राइस जो है वो गिरना शुरू होता है, और जब भी मेरा वॉल्यूम PCR गिरेगा तो मेरा प्राइस जो है बढ़ना शुरू होता है। पुट की तरफ ज्यादा हेजिंग हो रही है, मतलब पुट राइटर्स को कभी तो फियर है कि बाजार नीचे जा सकता है, इसलिए they can they started hedging their positions. तो वॉल्यूम पुट का बढ़ रहा है, कॉल का कम हो रहा है, मतलब PCR बढ़ रहा है और मेरा प्राइस गिरने के चांसेस है। That is the logic behind it. Okay, then आते हैं MODIFIED PCR के साथ। तो MODIFIED PCR का जो है रिलेशन ये सिमिलर है वॉल्यूम PCR जैसे, इनवर्स। ओके, यानी कि वही कि अगर मेरा MODIFIED PCR बढ़ेगा तो मेरे प्राइसेस जो है वो गिरना शुरू होते हैं, और जब भी मेरा MODIFIED PCR गिरना शुरू होगा मेरा प्राइसेस जो है बढ़ना शुरू होते हैं। अभी इन दोनों में से और मॉडिफाइड में से में स्पेसिफिकली फर्क क्या है या फिर इसमें डिफरेंस क्या है, तो इसका डिफरेंस है सिंपल। हम लोग OI PCR को क्या करते हैं, हर एक स्ट्राइक को जो है हम लोग सेम वेटेज दे रहे हैं, राइट? कि मैं आउट ऑफ द मनी भी अगर कॉल राइट हो रहा है तो मैं उसको भी सेम वेटेज दे रहा हूँ, एट द मनी भी कॉल राइट हो रहा है उसको भी सेम वेटेज दे रहा हूँ, राइट? लेकिन MODIFIED PCR में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग करंट मार्केट प्राइस के आसपास जो भी नजदीक का स्ट्राइक है उसको हम लोग ज्यादा वेटेज देंगे एंड धीरे धीरे हम लोग स्लाइटली धीरे धीरे वेटेज कम करते जाएंगे। तो उससे क्या आपको पता चलेगा कि शॉर्ट टर्म डायरेक्शन कहाँ पे पसंद कर रहे हैं। ओके, बाजार को ले एक डायरेक्शन देना है तो कहाँ पे लेके जा रहे हैं। तो इसमें देखो अगर मैं OI PCR को देखूं तो आपका इसमें ना थोड़ा ब्रॉडर व्यू आता है, लाइक 15-20 डेज ऑफ होल्डिंग अगर आप देखोगे ना तो OI PCR that will be a great. OI PCR, अ, अगर आप 15 दिन के आसपास देखोगे, 10-12 दिन 15 दिन के आसपास होल्डिंग कोई भी एक स्टॉक में, तो OI PCR will be great. Volume PCR अगर मैं दूंगा तो ये शॉर्ट टर्म डायरेक्शनल के लिए आएगा, लाइक 5-7 डेज और 4-5 डेज के बेसिस के लिए भी बहुत अच्छा है volume PCR. And this one is also like 3-4 days और 5-6 डेज के आसपास अगर आपका होल्डिंग है, लेस देन 7 डेज का अगर आपका होल्डिंग है तो you can go with that particular data point. बहुत अच्छा ये डेटा पॉइंट है। Okay, so OI, volume and modified, इनमें से सबसे बढ़िया कौन सा डेटा पॉइंट है? Okay, so as per the my experience, जब भी मैं इन OI PCR को देखता हूँ, वॉल्यूम PCR और MODIFIED PCR को देखता हूँ, अगर मैं सोच रहा हूँ कि मुझे short term directional trade identify करना है, लेस देन 7 डेज मुझे होल्ड करना है, so I suggest to try to go with the MODIFIED PCR.
Okay, as compare OI volume modified PCR short term directional trend identify करने में बहुत आपको हेल्प करता है। ओके, तो MODIFIED PCR हमें कहाँ पे मिलेगा? तो हम लोग यहाँ पे आएंगे एनालाइज पे। जैसे मैं एनालाइज पे आता हूँ एंड मैं यहाँ पे आऊँगा PCR पे। ओके, PCR पे अगर मैं यहाँ पे आया तो यू कैन सी यहाँ पे टॉप पे जो है वो OI पे मैं क्लिक करूंगा। ओके, एंड इसे मैं क्लोज करता हूँ। तो देखो ये जो ग्रीन लाइन है ये आपको बता रही है OI PCR की लाइन, और जो ऑरेंज लाइन है ये आपको बता रही है फ्यूचर प्राइस की लाइन। ओके, और इसे अगर मैं ऑन कर दूं तो ये टॉगल ऑन हो जाएगा, तो ये इनवर्स हो गया। देखो मेरा MODIFIED PCR बढ़ रहा है और मेरा प्राइस गिर रहा है। यहाँ पे भी मेरा प्राइस MODIFIED PCR गिर रहा है, मेरा प्राइस जो बढ़ रहा है, right. So technically MODIFIED PCR on करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा एंड राइट हैंड साइड पे आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। ओके, चार्ट पे जनरली आपको यहाँ पे दो इंडिकेशंस देता है, ग्रीन ट्रायंगल में और एक रेड ट्रायंगल में। तो use, you can use it on a stock options, mainly index के बदले ना swing trading करना है आपको तो stocks में बहुत अच्छा मिलेगा MODIFIED PCR के लिए। तो जब भी ये रेड ट्रायंगल बताएगा, जैसे यहाँ पे देखो यहाँ पे ग्रीन है, यहाँ पे रेड है, राइट। सो जब भी ये रेड ट्रायंगल आपको बताता है दैट मीन्स ये आपको बता रहा है कि बाजार का जो सेंटीमेंट है वो आने वाले कुछ टाइम में बेरिश हो सकता है। ओके, और जब भी आपको ये ग्रीन ट्रायंगल बताता है यहाँ पे, तो ये आपको इंडिकेट कर रहा है कि बाजार का जो सेंटीमेंट है वो आने वाले कुछ दिनों में बुलिश हो सकता है। ठीक है, सो सिंपल रखो इसे। अभी देखो इसने रिसेंटली एक, एक एग्जाम्पल को अगर मैं देखूं तो ट्वेंटी थर्ड जुलाई को इसने दिया था बेरिश इंडिकेशन, 196 के आसपास प्राइस चालू था बंधन बैंक का। वहां से प्राइस देखो ऑलमोस्ट 185 तक गिरा था दो दिन में ऑलमोस्ट, राइट। फिर 26 जुलाई को देखो यहाँ पे 192 पे बुलिश इंडिकेशन दिया था, वहां से जो प्राइस आया था वो 192 से ऑलमोस्ट 212 218 के आसपास गया था, राइट। लॉजिक यहाँ पे भी है, देखो फिफ्थ अगस्त को 1.395 के आसपास था, एक बेरिश इंडिकेशन दिया था और वहां से प्राइस 191 के आसपास करंटली ट्रेड कर रहा है। तो विद इन अ 4-5 डेज का जो मोमेंटम है ना, 5-6 दिन 4-5 दिन के बेसिस पे, ये बहुत अच्छा मोमेंटम दे रहा है। कभी-कभी ऐसे भी सिग्नल्स मिलेंगे आपको, एक दिन बुलिश बता रहा है, दूसरे दिन बेरिश बता रहा है, तो एक आध दो केस में होगा, लेकिन मैक्सिमम टाइम अगर आप देखोगे तो कुछ ऐसा ही मिलेगा, बुलिश फिर बेरिश इंडिकेशन फिर bullish bearish indication, right. You can use it on different stock as well. अगर मैं यहाँ पे देखूँ, लेट्स सी बैंक निफ्टी या फिर बाटा इंडिया को देखूँ तो बाटा इंडिया बहुत प्रीवियसली इसने सिग्नल दिया था। टेक्निकली अगर आप 1604 के आसपास इसने बेरिश इंडिकेशन दिया था, वहाँ से ऑलमोस्ट 300 पॉइंट प्राइस ने एक गिरावट दी ही है। बीईएल देखो 303 पे बेरिश इंडिकेशन दिया था, वहाँ से ऑलमोस्ट तीन, 287 तक भी चला गया था। फिर 302 पे बुलिश दिया था, यहाँ पे कहीं भी तो 2-3 रुपए का स्टॉप लॉस आपका हिट हो जाएगा, राइट। सो हर एक स्टॉक में आप इसे यूज कर सकते हो।
नाउ इसका मैं प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग कैसे बढ़ाऊँ या फिर इसमें मैं मैक्सिमम आउटपुट कैसे निकालूं, अगर मुझे ये जानना है तो देखो मेनली क्या है ना, अगर मुझे पता भी चला ये strategy या फिर ये डेटा पॉइंट मुझे बुलिश इंडिकेशन दे रहा है और मैं जाकर ट्रेड भी बना रहा हूँ, तो मुझे ये नहीं पता होगा कि कौन सा स्टॉक जो है या फिर कौन सी strategy है, नॉट अ स्टॉक, कौन सी strategy है जो मुझे मैक्सिमम आउटपुट दे सकती है, right. So if you are thinking about the positional trading तो दो चीज़ें हमेशा याद रखना, ओके। कभी भी हम लोग पोजिशनल ट्रेडिंग जब भी करते हैं, ओके, तो स्ट्रैटेजीज को लेके हमेशा जाना। तो यहाँ पे मैं स्ट्रैटेजीज के बारे में डिस्कस करूंगा, ओके। सो देखो जनरली मैं स्ट्रैटेजीज को ना दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ, ओके ओके। एक रखते let's see more than 15 days left to days to expiry, okay, और एक में रखते less than 15 days left to expiry, okay. So generally अगर सपोज मेरे एक्सपायरी के लिए, जैसे मैं अभी अगस्त में हूँ, 14 अगस्त अगर मैं जनरली अभी देखूँ जब भी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मुझे पता है आने वाले कुछ दिनों में मैं नियर बाय एक्सपायरी जा सकता हूँ, लाइक 3-4 दिन में, राइट। लेकिन still I have a good amount of time, तो मैं more than 15 days to expiry है ना, तो मैं फर्स्ट मेरा जो ग्रीक मेरे फेवर में रहेगा वो मेरे रहेगा डेल्टा, राइट। क्योंकि डेल्टा आपको स्पेसिफिकली बता रहा है कि मेरा प्रीमियम कितने से चेंज हो रहा है, लेकिन डेल्टा आपको अगर आप देखोगे तो out of the money strike का डेल्टा जो है ना फार एक्सपायरी पे बहुत अच्छा रहता है, right. As compare near expiry, far expiry पे डेल्टा आपका बहुत अच्छा रहता है, सो डेल्टा आपके फेवर में रह-, रहेगा। सेकंड जो है वो रहेगा आपके फेवर में वेगा, ओके। सो वेगा ही जनरली आपको क्या बता रहा है कि मेरा प्रीमियम कितने से चेंज होगा अगर मेरे इसमें 1% वोलेटिलिटी बढ़ गई तो, right. So because of the vega आपका आईवी, मतलब आईवी बढ़ने के वजह से वेगा का जो इंपैक्ट है वो प्रीमियम पे ज़्यादा देखने मिलता है if you are a far by expiry, तो वेगा है आपके आसपास। And third one is theta, क्योंकि थीटा हमारे फेवर में इस चीज़ के लिए, क्योंकि थीटा का जो इंपैक्ट आता है वो नियर बाय एक्सपायरी बहुत ज़्यादा आता है, लेकिन फार एक्सपायरी बहुत कम आता है। तो थीटा का जो कर्व है डिके होने का वो कुछ स्टेबल रहता है, स्टेबल इन सेंस थोड़ा डाउन ट्रेंड लेता है लेकिन एग्रेसिव नहीं रहता वो इंपैक्ट, तो थीटा मेरे फेवर में। तो इसके लिए मैं जनरली ट्राई करूंगा to try go with the debit spread, okay. So debit spreads में जनरली कौन सी strategy आती है, थोड़ा इसे ऊपर कर लेता हूँ, ओके। सो पहला जो आएगा आएगा bull call spread, okay, and bearish के लिए जो आएगा वो आएगा बेयर पुट स्प्रेड, Okay, so bullish के लिए बुल कॉल स्प्रेड, बेरिश के लिए bull put, bear put spread. Risk reward जो रेशियो रहेगा आपका वो रहेगा वन इज टू टू या फिर वन इज टू थ्री का। ओके, फार एक्सपायरी है तो मैं एंटिसिपेट कर रहा हूँ मोमेंटम आने के लिए टाइम है, सो इसलिए मैं वन इज टू थ्री तक भी इसे लेके जा सकता हूँ। लेकिन वही अगर मैं नियर बाय एक्सपायरी होऊंगा तो वन इज टू वन या फिर वन इज टू टू, उससे ज़्यादा नहीं। ओके, तो ये हो गया फार एक्सपायरी के लिए। If you are a near by expiry, so सबसे पहला जो ग्रीक आपके फेवर में रहेगा, जो सब पे भारी गिरेगा, वो है थीटा। क्योंकि थीटा अगर मेरा वोलेटिलिटी भी बढ़ गया तो मेरा प्रीमियम बढ़ेगा, आई नो दैट, लेकिन मेरा थीटा भी बढ़ेगा उसके वजह से, right. So theta net net comes under your benefit, so theta तुम्हें बेनिफिट देने ही वाला है। सो थीटा मेरे फेवर में है यहाँ पे। ओके, सो इसके लिए मैं क्रेडिट स्ट्रेटेजी डिप्लॉय करूंगा, क्रेडिट स्प्रेड्स। ओके, सो जब भी मैं क्रेडिट स्प्रेड्स के बारे में डिस्कस करता हूँ तब बुलिश के लिए मैं discuss go I will go with the bull put spread. Okay, और बेरिश के लिए I will go with the bear call spread. Okay, तो सिंपल ये जो डेटा पॉइंट है, ये जो स्ट्रेटेजीज है, इसमें मैं मेरा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो रहेगा वो रहेगा वन इज टू वन या फिर वन इज टू टू के आसपास। That's it, simple. Okay, so if you are a far by expiry, modified PCR ने आपको कोई भी स्टॉक में अगर बुलिश इंडिकेशन दिया रहेगा, और if you are a far by expiry go with the debit spread, and if you are a near by expiry try to go and initiate a credit spread over there, क्योंकि ये सारे जो ग्रीक से ये इंपैक्ट करेंगे। तो नेट नेट अगर डायरेक्शन आ भी गया फार एक्सपायरी पे तो आपका one is to three, one is to two आपका अचीव हो जाएगा। नहीं आया तो आई नो दैट वन रुपी मेरा लूज होने ही वाला है। वही चीज़ अगर आप नियर बाय एक्सपायरी और डायरेक्शन आने के चांसेस थोड़े बहुत कम दिख रहे हैं एज नियर बाय एक्सपायरी हम लोग आ रहे हैं तो, तो क्रेडिट स्प्रेड में इनिशिएट करूंगा और वन इज टू वन या फिर वन इज टू टू का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मैं रखूंगा। Okay, so that's how you can use this modified PCR tool. And इसे हम लोग OI PCR पे भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने जैसे बताया था OI PCR का जो व्यू रहेगा आपका थोड़ा ज़्यादा ब्रॉडर व्यू रहेगा एज कंपेयर MODIFIED PCR। तो जहाँ पे MODIFIED PCR मैं पाँच छः दिन के बेस पे देख रहा हूँ, OI PCR में दस बारह दिन पंद्रह बीस दिन के आसपास देखूंगा। Okay, so I hope you guys enjoy this video. अगर वीडियो अच्छी लगी रहेंगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। जितने ज़्यादा लाइक जितने ज़्यादा कमेंट हम लोग ये सीरीज कंटिन्यू करेंगे। और जिन्होंने अभी तक एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया, just go and download the application. 25 free tools है एप्लीकेशन में, तो उसका भी एक्सेस आपको मिल जाएगा। Thank you so much everyone, thank you so much for your time.